हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Glance Academy पे। आज हम डिस्कस करेंगे फिर से ghatna chakra 2022 की सीरीज, जिसमें हम Indian Geography डिस्कस कर रहे हैं। लगभग 14 से 15 क्लास डिस्कस की गई हैं। हिस्ट्री की भी डिस्कस हो रही है लगातार, इंडियन पॉलिटी भी चलाई जा रही है और साथ ही साथ साइंस भी, जो आपके आने वाले पीसीएस प्री एग्जाम्स में सबसे इंपॉर्टेंट होने वाले हैं UPPCS, MPPCS और बिहार पीसीएस के लिए। तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इसी तरीके की अपडेट्स आपको डेली मिलती रहें। तो आज शुरू करते हैं हम भाषाएँ जो हम Indian Geography में पढ़ेंगे। भारत में हिंदी सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा है। दूसरे नंबर पे हमारी बांग्ला भाषा आती है जो सर्वाधिक बोली जाती है हिंदी के पश्चात। पूरे विश्व में अगर हम देखें तो बांग्ला या बंगाली भाषा को छठे नंबर पे माना जाता है सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषाएं। अब इसके बाद हम देखते हैं यहाँ पे कुछ विभिन्न समूह हैं जिसके अंतर्गत हम देखते हैं भारत यूरोपीय भाषा में कौन सी भाषाएं आती हैं। तो मराठी है, संस्कृत है, पाली है, अंग्रेजी है, प्राकृत है, अपभ्रंश है, हिंदी, बांग्ला, गुजराती। तो आपसे अगर इन एग्जाम्स में पूछा जाए कि हिंदी कौन से परिवार की भाषा मानी जाती है, तो हिंदी जो है कि भारत यूरोपीय परिवार की भाषा मानी जाती है। अगला देखेंगे आप सेकंड कैटेगराइजेशन है कि सेकंड वर्गीकरण द्रविड़ भाषा का है, जिसमें दक्षिण भारत की भाषाओं को शामिल किया गया, तेलुगु, तमिल, मलयालम, कन्नड़, गोंडी, ओरांव। और तीसरी आती है जनजातियों की भाषाएं जो कि ऑस्ट्रो एशियाटिक में आती है, जिसमें खासी है, संथाली है, मुंडारी है और भूमिज है। यह भारतीय जनजातियों द्वारा बोली जाने वाली मुख्य रूप से भाषाएँ हैं। आगे हम देखते हैं अगले टॉपिक पे कि यहाँ पे कुछ एक शास्त्रीय भाषाएं भी इसमें हैं जो एग्जाम्स में आपसे पूछे जाते हैं, जो है कि शास्त्रीय भाषाओं से रिलेटेड। जैसे पूछा जा रहा है भारत सरकार द्वारा तमिल, संस्कृत, कन्नड़, तेलुगु, मलयालम, उड़िया इनको शास्त्रीय भाषाओं के रूप में घोषित किया गया और टोटल छः भाषाएं होती हैं सांस्कृतिक भाषाओं के रूप में या शास्त्रीय भाषाओं। आप देखेंगे कि इसमें मैक्सिमम जो चार भाषाएं वो साउथ की हैं, जैसे कि तमिल हो गया, कन्नड़ हो गया, तेलुगु हो गया, मलयालम हो गया। जबकि संस्कृत भाषा हमारी और उड़िया भाषा ये उत्तर भारत के रूप में है और इन्हीं को हम शास्त्रीय भाषाओं में काउंट करते हैं। तमिल हमारी भारत की पहली भाषा है जिसे 2004 में शास्त्रीय भाषा का दर्जा प्रदान किया गया और संस्कृत को 2005 में दर्जा प्रदान किया गया। तो आपके UPPCS में सामान्यतः ज़्यादा चांसेस रहेंगे संस्कृत भाषा के बारे में कि कौन सी जो है कि शास्त्रीय भाषा नहीं है या कितनी शास्त्रीय भाषाएं होती हैं या संस्कृत को कब शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया। और जो सबसे लेटेस्ट की अगर हम बात करें तो सबसे नवीन उड़िया भाषा है जिसको 2014 में शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया। भारत सरकार के द्वारा जब किसी शास्त्रीय भाषा के रूप में किसी भाषा को घोषित किया जाता है तो उससे संबंधित कुछ प्रावधान होते हैं। क्या प्रावधान होते हैं? पहला है, इस भाषा का 1500 से लेकर 2000 वर्षों की अवधि का समृद्ध मूल पाठ या इतिहास हो अपना। अब हम जानते हैं संस्कृत भाषा जो कि आदिकाल से चली आ रही ऋग्वैदिक समाज से ही, तो 1500-2000 से अधिक समय की ये कहानी है।
प्राचीन साहित्य या मूल पाठ का एक भाग जिसे वक्ताओं की पीढ़ियों और बहुमूल्य विरासत द्वारा माना जाता है। जैसे आज भी हम कहते हैं ऋग्वेद क्या है, अनुश्रुति पर आधारित, यानी कि सुनते हुए पीढ़ी दर पीढ़ी जो है कि उनका जो है कि लेखांकन किया गया, तो आज भी वो ऐतिहासिक रूप से बहुत ही महत्वपूर्ण है। थर्ड नंबर पे हम देखें, संबंधित भाषा की साहित्यिक परंपरा मौलिक है, किसी अन्य बोली जाने वाले समुदाय से प्राप्त नहीं होती है। वहीं चौथी अगर हम देखें, शास्त्रीय भाषा और साहित्य आधुनिकता से भिन्न होने के कारण शास्त्रीय भाषा तथा इसके अगले रूपों के बीच अंतराल भी हो सकता है। क्या कहा जा रहा है? शास्त्रीय भाषा और साहित्य आधुनिकता से भिन्न होने के कारण शास्त्रीय भाषा तथा इसके अगले रूपों के बीच अंतराल भी हो सकता है। तो ये इस तरीके से दर्जा आपको देख, देखने को मिलता है। तो शास्त्रीय भाषाएं टोटल छः प्रकार की होती हैं। हम देखते हैं प्रश्न कोश इससे संबंधित जो प्रश्न आपसे पूछे गए, जैसे अभी हाल ही में पूछा गया I S pre 2021 में कि भारत के संदर्भ में हल्बी हो कोई पद किससे संबंधित है, तो ये आपकी जनजाति भाषाओं से संबंधित है। और आपको मैं बता दूं कि हो तो एक जनजाति भी है झारखंड में, तो ये हो जनजाति जो है कि अपनी हो नाम की एक भाषा बोलती हैं, इसीलिए इनको जनजाति भाषा के रूप में मान्यता प्राप्त है। जैसे यहाँ देखेंगे हल्बी हो कोई जनजातियों की भाषाएं हैं। हल्बी भाषा मुख्यतः बस्तर छत्तीसगढ़ की है। ओडिशा से महाराष्ट्र तक फैली राजमुरिया, हल्बा, महार, परजा, लोहारा आदि जनजातियां इसे बोलती हैं। वहीं हो मुंडा परिवार की परिभाषा है जो हो, मुंडा, होला, कोल आदि जनजातियों द्वारा बोली जाती है। इसका मुख्य क्षेत्र पश्चिमी सिंहभूम या झारखंड है, जबकि बोलने वाले ओडिशा से महाराष्ट्र तक फैले हुए हैं इसके। तो इस तरीके से ये परिभाषाएँ जो है कि बनती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे बनता है झारखंड प्री 2021 में हिंदी के पश्चात कौन सी भारतीय भाषा विश्व में सर्वाधिक बोली जाने वाली है? तो हमने अभी बताया कि सेकंड नंबर पे बांग्ला है, और अगर ओवरऑल इंडिया में देखेंगे वर्ल्ड में तो सिक्स नंबर पे आती है, लेकिन अगर हम इंडिया में देखेंगे तो सेकंड नंबर पे आती है हिंदी के बाद बांग्ला का नंबर आता है। नेक्स्ट आप देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री, भारतीय उपमहाद्वीप में बोली जाने वाली भाषाओं में बोलने वालों की सर्वाधिक संख्या के आधार पर हिंदी के बाद किसका नंबर आता है? तो हिंदी के बाद अगर हम बात करेंगे तो बांग्ला भाषा का ही नंबर आता है। तो ये I S pre उन्नीस सौ तिरानवे का प्रश्न है। क्वेश्चन नंबर चार है, हिंदी के पश्चात कौन सी भाषा भारत में सबसे अधिक बोली जाती है? तो भाई हिंदी के बाद तो हमने अभी बताया कि बंगाली भाषा सबसे अधिक बोली जाती है सेकंड नंबर पे। थर्ड है, निम्नांकित में से भारत का कौन सा सबसे बड़ा भाषाई समूह है? तो आप बताइए हिंदी को सबसे अधिक लोग बोल रहे हैं तो नो डाउट हिंदी किस में आती है? इंडो इंडो आर्यन, तो इंडो आर्यन में आ जाएगा या यूरोपीय में हम मान सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इंडो आर्यन की जो संख्या है वो लगभग लगभग जो कि भारत यूरोपीय का ही एक पार्ट है, 78.5% लोग बोलते हैं। फिर द्रविड़ आती है सेकंड नंबर पे, द्रविड़ आपकी सेकंड नंबर पर आती है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट हम देखते हैं सिक्स, निम्नलिखित में से कौन सी एक ऑस्ट्रिक समूह की भाषा नहीं है? और मैंने बताया था कि ऑस्ट्रिक समूह की जो भाषा हो, सॉरी, ऑस्ट्रिक समूह की जो भाषा होती है वो जनजातीय भाषा होती है। आप यहाँ देखेंगे मराठी, लद्दाखी, तमिल या खासी, और खासी एक जनजाति है जो कि अपनी भाषाओं से ही जानी जाती है, तो इसलिए सी ऑप्शन इज करेक्ट हो जाएगा।
आइए अब हम इसमें देखते हैं, यूपी स्पेशल ये पूछा गया है, नहीं ये आईएएस प्री उन्नीस सौ संतानवे में पूछा गया, लेकिन क्वेश्चन यूपी से स्पेशल है। जैसे आप ये देखेंगे कि ये हमारे प्यारे उत्तर प्रदेश का जो है कि मैप है, आपसे पूछा जा रहा है ए बी सी डी क्रमशः इन भाषाओं का क्रम बताना है। तो आप यहाँ पे देखेंगे कि ये कुछ जो है कि मथुरा आगरा वाला क्षेत्र है, तो यहाँ तो ब्रज भाषा होनी चाहिए। ये बीच में अगर आप देखेंगे तो ये तो कुछ अवधी क्षेत्र है, जैसे लखनऊ फैजाबाद, यहाँ पे अवधी हो सकती है। और सी नंबर पे अगर आप देखेंगे तो थोड़ा सा पूर्वांचल जोन आता है, और डी नंबर पे आप देखेंगे तो ये गोरखपुर का जोन आ जाएगा, जहाँ महाराजगंज, गोरखपुर जो कि आपके नेपाल से संबंधित राज्य हैं। तो अब आप यहाँ देख सकते हैं कि कौन सी भाषा यहाँ पर बोली जा रही हैं। तो मैं आपको चित्र में दिखा दूँ, अगर आप देखेंगे कि पहला ए ऑप्शन इंडिकेट कर रहा है किसको, ब्रज भाषा को, बी ऑप्शन इंडिकेट कर रहा है किसको, अवधी को। तो हम पहले ब्रज भाषा और अवधी ढूंढते हैं इसमें। तो आप देखेंगे यहाँ ब्रज भाषा फिर भोजपुरी, यहाँ अवधी पहले है, लेकिन यहाँ देखेंगे ब्रज भाषा, अवधी, भोजपुरी और मैथिली जो बिहार की तरफ बढ़ रही है। तो सी ऑप्शन इज़ करेक्ट हो जाएगा आपका, सी ऑप्शन इज़ करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट है, 2014 में किसे प्राच्य भाषा का दर्जा दिया गया? प्राच्य मतलब होता है सांस्कृतिक भाषा, और हमने बताया था कि सबसे लेटेस्ट ओडिया भाषा है जो कि उत्तराखंड 2016 में पूछा गया है, तो ये पीसीएस के प्री में भी आपसे पूछा जा सकता है यूपी के। देखते हैं 20 फरवरी 2014 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने ओडिया भाषा को शास्त्रीय भाषा के तौर पर वर्गीकृत किया, जबकि सबसे पहले तमिल भाषा को 2004 में यह दर्जा प्राप्त हुआ था। क्वेश्चन नंबर हम नेक्स्ट देखते हैं, या नेक्स्ट चैप्टर ही है। तो देखिए यहाँ पे अब ये नेक्स्ट चैप्टर आ रहा है अपवाह तंत्र। चलिए अब हम इसमें देखते हैं, अब हमारा आएगा अपवाह तंत्र यानी कि ड्रेनेज सिस्टम जिसको हम कहते हैं। और सबसे पहले हम पढ़ेंगे गंगा नदी तंत्र का अपवाह तंत्र, जो कि पूरे भारत का सबसे बड़ा अपवाह तंत्र माना जाता है। अगर आपसे प्रश्न पूछा जाएगा तो आप लिखेंगे गंगा नदी तंत्र सबसे बड़ा अपवाह तंत्र है पूरे भारत का। देखिए हिमालय की नदियाँ कुछ पूर्ववर्ती नदियाँ होती हैं, पूर्ववर्ती अपवाह का उदाहरण है। जैसे हिमालय के उत्थान के क्रम में निरंतर अपरदन का कार्य करती रहती हैं। जैसे अब मैं इसको आपको समझाना चाहूँ कि आप देखें कि मान लीजिए नदी पहले से बह रही है, नदी पहले से बह रही है और लेकिन यहीं पे जो है कि धीरे धीरे क्या हो रहा है, पर्वत उठ रहे थे, पर्वत उठ रहे थे। तो क्या करी थी पर्वत जो है कि जब उठ रहे थे तो यहाँ पे इन नदियों को जो है कि काटा जा रहा था, इन नदियों के द्वारा ये वाला रास्ता जो है कि काटा जाता था, क्योंकि नदी अपना निश्चित क्रम नहीं बदल रही है। तो इसलिए पर्वत कैसे हो गए, पर्वत कुछ इस तरीके से होते हैं। देखेंगे आप अगर तो कुछ इस तरीके से पर्वत रहेंगे और यहाँ से नदियाँ लगातार इन चीज़ों को क्या कर रही हैं, काटते हुए जा रही हैं, क्योंकि ये नदियाँ पहले से ही बन रही हैं और पहले से ही थी हिमालय के उत्थान से पहले। इनके द्वारा गॉर्ज बनाए जाते हैं, जैसे गॉर्ज, महाखड्ड आदि का निर्माण किया जाता है। इस प्रकार की नदियों में जैसे सिंधु, सतलज, गंगा और ब्रह्मपुत्र, तो यही चार नदियों को हिमालय की पूर्ववर्ती नदियां कहा जाता है या पूर्ववर्ती अपवाह, जो हिमालय के निर्माण से पहले भी थी। और गंगा नदी जो है कि भारत की सबसे लंबी नदी, लगभग 2525 किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है, मतलब लंबाई है। और इसका उद्गम कहाँ से होता है? तो गंगोत्री हिमानी के गोमुख से होता है। टिहरी में इसमें भिलांगना नदी और देवप्रयाग में अलकनंदा आकर मिल जाती हैं। भागीरथी और अलकनंदा जब आपस में मिल जाती हैं तो इसी को जो है कि गंगा नदी कहा, कहा जाता है। किसको कहा जाता है? भागीरथी और अलकनंदा। और सबसे पहले गंगा हरिद्वार में मैदानी भागों में, जबकि इससे पहले ऋषिकेश में पर्वतीय क्षेत्रों में रहती है। ऋषिकेश से उतरते हुए गंगा हरिद्वार में आती है, जो कि एक समतल मैदान होता है, वहाँ प्रवेश करती है। और गंगा झारखंड की सीमा पर स्थित राजमहल की पहाड़ियों के उत्तर की ओर प्रवाहित होती हुई पश्चिम बंगाल के फरक्का नामक स्थान पर यह बांग्लादेश में प्रवेश करती है और बांग्लादेश में इसे पद्मा नाम से जाना जाता है। वहाँ यह ब्रह्मपुत्रा यानी कि जमुना से मिलने के बाद ये संयुक्त धारा के रूप में आगे चलती है और मेघना में मिल जाती है। कहने का मतलब क्या होगा कि मान लीजिए ये आपकी गंगा नदी आ रही है पश्चिम बंगाल मतलब बांग्लादेश में, और यहाँ से ये आपकी ब्रह्मपुत्रा नदी आ रही है और ये इस तरीके से आगे बहती है और यहाँ पे ये मेघना नदी आके यहाँ से इस तरीके से मिल जाती है और फिर ये मेघना के नाम से ही आपके बंगाल की खाड़ी में गिरती है। तो देखते हैं, और मेघना के नाम से ही यह बंगाल की खाड़ी में गिरती है और अपने जल का त्याग करती है। और देखेंगे इसी के मुहाने पर विश्व के सबसे बड़े डेल्टा का निर्माण होता है, डेल्टा का निर्माण होता है। इसीलिए कहता है गंगा, गंगा ब्रह्मपुत्र का डेल्टा हुगली और मेघना नदियों के बीच बनता है। डेल्टा किसे कहते हैं? जब यहाँ पे ये नदी आती है समुद्र के किनारे आते होते तो ये पंजे की तरह कुछ इस तरीके से फैल जाती है और यहाँ पे जो है कि बलुअट होने के कारण यहाँ पे दलदली क्षेत्र भी हो जाता है, जहाँ पे आपकी मैंग्रोव वनस्पतियों का विकास बहुत अच्छा होता है। और ये गंगा यमुना का जो ब्रह्मपुत्र मतलब कि डेल्टा है वो सबसे बड़े डेल्टा का निर्माण करती है। अब आप समझ गए होंगे इस चीज़ को जो है कि आगे देखेंगे अलकनंदा नदी चमोली, टिहरी, पौड़ी गढ़वाल जिलों से होकर बहती है। चमोली जिले की नगर पंचायत बद्रीनाथ अलकनंदा के तट पर स्थित है। आदि शंकराचार्य द्वारा जो चार पीठों की स्थापना की गई थी भारत के चार क्षेत्रों में, उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम, वहाँ बद्रीनाथ में एक स्थापित है, यानी उत्तर में केदारनाथ से रुद्रप्रयाग की ओर बहने वाली नदी मंदाकिनी है। यह चौराबाड़ी ताल से निकलती है और सोनप्रयाग में काली गंगा से मिलती हुई आगे बढ़ती है। केदारनाथ से रुद्रप्रयाग के मध्य प्रवाहित होने वाली नदी जो मंदाकिनी है और रुद्रप्रयाग में मंदाकिनी अलकनंदा से मिलती है। तो रुद्रप्रयाग में कौन मिलता है? मंदाकिनी अलकनंदा से मिलती है। जबकि देवप्रयाग में अलकनंदा भागीरथी से मिलती है, जहाँ पे वो क्या हो जाता है, गंगा नदी के रूप में बदल जाती है। आपसे एक प्रश्न पूछता है कि केदारनाथ जो कि हमारे भोलेनाथ का मंदिर है वो किस नदी के तट पर है? तो मंदाकिनी नदी के तट पर है। और मंदाकिनी कहाँ मिलती है अलकनंदा से? रुद्रप्रयाग में मिलती है। कहाँ पर? रुद्रप्रयाग में। और इसी से संबंधित आगे हम देखते हैं कि कर्णप्रयाग में अलकनंदा नदी जो है कि पिंडार नदी से मिलती है और अलकनंदा शिवलिंग शिखर के उत्तर पूर्वी भाग में अलकापुरी स्थित सतोपथ ग्लेशियर के हिमनद से निकलती है। तो अलकनंदा कहाँ से निकलती है? सतोपथ ग्लेशियर से निकलती है। हिमालय से निकलने वाली बहुत सी नदियाँ आकर गंगा में मिलती हैं। जैसे कौन कौन सी मिलती हैं नदियाँ, इसको समझते हैं। जैसे सबसे पहले हमारी रामगंगा है, शारदा यानी सरयू है, घाघरा, गंडक, कोसी, यमुना। यमुना की बात करें तो यमुना जो है हिमालय के यमुनोत्री हिमो से निकलती हिमानी से, और यह गंगा के दाहिने किनारे से समानांतर बहती हुई प्रयागराज में जाके गंगा से मिल जाती है। जैसे मान लीजिए कि ये हमारी गंगा नदी जो है कि बह रही है और यहीं से हमारी यमुना नदी निकलती जो इस गंगा के दाहिने होते हुए आके और यहाँ प्रयागराज में जो है कि मिल जाती है इस संगम पे, जिसको हम प्रयागराज का संगम भी कहते हैं। तो यहाँ यह मिलती है नदी। शारदा नदी नेपाल हिमालय में मिलाम हिमानी यानी मिलाम ग्लेशियर से निकलती है। प्रारंभ में इसे गौरी गंगा कहते हैं। भारत नेपाल सीमा पर इसे काली नदी कहते हैं। आप जब पूर्णागिरी मंदिर उत्तराखंड में है, जहाँ पे चमोली जिले में, जब आप वहाँ जाएंगे घूमने तो भारत नेपाल की एक सीमा है, बॉर्डर है, वहाँ काली नदी पर ही स्थित है। वहीं उत्तर प्रदेश के बाराबंकी जिले में घाघरा से मिलती है। कोसी नदी नेपाल हिमालय से निकलकर गंगा नदी में मिल जाती है। प्रायः मार्ग बदलने की प्रवृत्ति के कारण इसमें भीषण बाढ़ आती है और इसी वजह से कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है, बिहार का शोक कहा जाता है। आपको कमेंट बॉक्स में बतानी है कि पश्चिम बंगाल का शोक किस नदी को कहा जाता है। गंडक नदी नेपाल हिमालय से निकलकर सोनपुर में गंगा से मिल जाती है। पटना के निकट जो है कि सोनपुर में गंगा से मिलती है। वहीं त्रिवेणी नहर में गंगा नदी से पानी आता है, जो बिहार की बहुत ही महत्वपूर्ण नहर है त्रिवेणी नहर। इसमें जो पानी आता है वो गंडक नदी से आता है। यह पश्चिम चंपारण जिले में स्थित है। रामगंगा नदी का उद्गम भी उत्तराखंड राज्य के पौड़ी गढ़वाल या दूधा घा-, दूधा टोली श्रेणी में स्थित है। अगर हम बात करें यमुना नदी की फिर से, तो यमुना नदी आपकी दोस्तों यमुनोत्री हिमनद के बंदरपुंछ चोटी के पास उद्गमित होती है। कहाँ पे? बंदरपुंछ। लेकिन यमुना की भी कुछ सहायक नदियां हैं जैसे चंबल, बेतवा और केन, और ये तीनों ही अमरकंटक के पठार से निकलती हैं। छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश के नज़दीक अमरकंटक के पठार से निकलती हैं। और साथ ही साथ जो सोन नदी है ये आपकी गंगा के दक्षिणी तट की मुख्य सहायिका नदी है, जो पठार के किनारे पर जलप्रपातों की एक श्रृंखला बनाती हुई उत्तर दिशा की ओर बहती है और पटना के निकट गंगा मिल जाती है। तो अमरकंटक से कौन सी नदी निकलती है? सोन नदी निकलती है और यह पटना के निकट गंगा में जाके मिल जाती है। जबकि जो यमुना की जो सहायक नदियां हैं वो चंबल, बेतवा, केन मालवा के पठार से निकलती है। कौन से पठार से निकलती है तीनों? मालवा के पठार से। आगे देख लेते हैं इसी में दामोदर नदी झारखंड के छोटा नागपुर क्षेत्र से निकलकर हुगली नदी के समुद्र में गिरने से पूर्व ही उससे मिल जाती है। दामोदर नदी में अचानक बाढ़ आ जाने के कारण इसे बंगाल का अभिशाप या बंगाल का शोक भी कहा जाता है। और यही मैंने प्रश्न आपसे अभी पूछा था जो है कि। चलिए एक और प्रश्न यहाँ से संबंधित हम पढ़ते हैं। जैसे गोमती नदी की बात करेंगे तो गोमती नदी का उद्गम क्षेत्र गोमत ताल या फुलहर झील जो कि पीलीभीत उत्तर प्रदेश में स्थित है और यह गंगा नदी की एकमात्र सहायक नदी है जिसका उद्गम मैदान से होता है, न कि पठार या पर्वत से। क्योंकि जो दक्षिण की गंगा, मतलब गंगा में जो दक्षिण से आने वाली जुड़ती हैं वो तो आपकी पठारों से आती हैं, जैसे मालवा के पठार से, अमरकंटक पठार से, लेकिन जो उत्तर की नदियां हैं वो आपके हिमालय से आती हैं। लेकिन एकमात्र ऐसी नदी है जो उद्गम मैदानी क्षेत्र से होता है, फुलहर झील से।
आइए कुछ नदियों के बारे में जानकारी लेते हैं। जैसे गंगा का जो उद्गम है वो गंगोत्री हिमालय से है और इसका संगम जो है बंगाल की खाड़ी में जाके गिरती है। यमुना यमुनोत्री हिमानी यानी बंदरपुर से निकलती है और ये गंगा से मिल जाती है प्रयागराज इलाहाबाद में। शारदा नदी जो काली नदी के नाम से जानी जाती है, नेपाल हिमालय में एक मिलाम मिलाम ग्लेशियर है, वहाँ से निकलती है और घाघरा बाराबंकी में आके ये मिलती है। कोसी नदी यह नेपाल हिमालय में गोसाई थान से निकलती है और गंगा में जो है कि आके मिल जाती है। वहीं रामगंगा की बात करेंगे, यह भी जो है कि गंगा में मिल जाती है। और सोन नदी जो कि अमरकंटक के पठार से निकलती है और गंगा में पटना के निकट आके मिल जाती पहलेजा घाट पर। दामोदर छोटा नागपुर पठार से निकलती हुगली के नज़दीक जो है कि कोलकाता के निकट आके मिल जाती है। और चंबल को देखेंगे तो महू मध्य प्रदेश से निकलती जानापाव पहाड़ी से और यमुना जो है कि इटावा के निकट आके मिल जाती है, यानी यमुना में। गोमती की बात करें तो गोमल ताल यानी कि फुलहर झील से निकलती है और यह गंगा में आकर मिल जाती है। तो ये तो थे दोस्तों कुछ इससे संबंधित फैक्ट। और अब हम बात करेंगे इसके प्रश्न कोश की। तो चलिए पहला प्रश्न हम देखते हैं। गंगा नदी का उदाहरण है। जो गंगा नदी है वो कैसी उदाहरण है? पूर्ववर्ती अपवाह है, क्योंकि हिमालय के निर्माण से पहले ही जो है कि इसका उद्गम था, इसलिए पूर्ववर्ती उदाहरण हो जाएगी। बांग्लादेश में गंगा नदी को पुकारा जाता है किस नाम से? पद्मा नाम से। ठीक है, किस नाम से पुकारा जाता है? पद्मा नाम से। और वहीं आपकी जो यमुना है वो ब्रह्मपुत्रा को कहा जाता है। बांग्लादेश में प्रवेश करने के बाद गंगा नदी को निम्नलिखित में से किस नदी के नाम से जाना जाता है? तो पद्मा नाम से इसको जाना जाता है। और यूपीपीसीएस में 2016 में यह प्रश्न पूछा गया था। बांग्लादेश में प्रवेश के उपरांत गंगा क्या कहलाती है? तो बांग्लादेश में तो जो है कि गंगा पद्मा नदी कहलाती है। सुंदरबन डेल्टा का जो निर्माण है वो किस नदियों से होता है? तो गंगा और ब्रह्मपुत्रा के माध्यम से जो डेल्टा बनता है वो विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा माना जाता है। तो ये गंगा और ब्रह्मपुत्रा के निर्माण से बनता है। अगला प्रश्न है आपका, गंगा बहुत ही प्रदूषित नदी है, जो नदी जितनी पवित्र होती है वह उतनी ही प्रदूषित होती है। तो देखिए ये कोई रीज़न नहीं होता है। गंगा माना कि गंगा नदी बहुत प्रदूषित है और यह भी बात सही है कि गंगा बहुत पवित्र है, इसलिए उसमें बहुत सारे पवित्र कार्य होते हैं, धार्मिक कार्य होते हैं, पूजा पाठ होती है, हर जो है कि मेला लगता है। तो मेला पे आम जनता क्या करती है, फूल फेंक देती है, माला फेंक देती है, अपने नहाने के लिए साबुन शैम्पू बहुत सारी चीज़ों को यूज करके वहीं फेंक देती है गंगा के किनारे। तो गंगा नदी भी जो है कि प्रदूषित हो जाती है, लेकिन ये कोई रीज़न नहीं है कि केवल पवित्र होने की वजह से वो जो है कि प्रदूषित हो जाएगी। ठीक है, तो ये इसकी सही व्याख्या जो है कि नहीं मानी जाएगी। तो ए ऑप्शन सही होगा और सी ऑप्शन गलत होगा, ऐसा नहीं है, क्योंकि स्टेटमेंट देखिए आप क्या कह रहा है कि जो नदी जितनी पवित्र होगी वह उतनी ही अधिक प्रदूषित होगी, ऐसा कोई रीज़न नहीं है। ठीक है, गंगा की जलोढ़ मृदा की गहराई भूमि सतह के नीचे लगभग कितनी है? तो भाई आप देख लीजिए 6000 मीटर तक की जो है कि इसकी गहराई होती है। अगला देखते हैं प्रश्न, कथनों का परीक्षण करना है। देवप्रयाग में अलकनंदा भागीरथी नदी के संगम पर स्थित है। बिल्कुल, क्योंकि अलकनंदा एवं भागीरथी जब आपस में मिलती हैं तब देवप्रयाग का निर्माण होता है और वहीं इसका नाम गंगा पड़ जाता है।
अगला है आपका रुद्रप्रयाग, जो कि अलकनंदा और मंदाकिनी नदी के संगम पर है, बिल्कुल, और मंदाकिनी नदी के तट पर ही जो है कि केदारनाथ का मंदिर भी है। अलकनंदा बद्रीनाथ से बहती है। केदारनाथ आदि शंकराचार्य द्वारा स्थापित सबसे बड़ी पीठ के रूप में मानी जाती है। तो आप देखेंगे कौन सा स्टेटमेंट सही है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा है कथनों का परीक्षण कीजिए और उसे नीचे दिए गए कूट से सही चयन करिए। तो ए ऑप्शन इस करेक्ट हो जाएगा कि एक दो तीन तो तीनों सही है, लेकिन चौथे पे डाउट है क्योंकि ये सबसे बड़ी पीठ नहीं मानी जाती है। तो आइए देखते हैं हम सबसे बड़ी पीठ कौन सी होगी। आदि शंकराचार्य द्वारा स्थापित चार पीठों में एक बद्रीनाथ में स्थापित न होकर केदारनाथ में है, मतलब सॉरी बद्रीनाथ में स्थापित है न कि केदारनाथ में। और ऑप्शन में क्या दिया हुआ था? केदारनाथ दिया हुआ था, जबकि केदारनाथ का जो महत्व है वो आदि शंकराचार्य के समाधि स्थल के रूप में केदारनाथ का महत्व माना जाता है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, यहाँ पे कुछ स्थल दिए और नदियों के संगम। तो देखिए रुद्रप्रयाग में किसका संगम होता है ये आपको बताना है, देवप्रयाग में किसका होता है, कर्णप्रयाग में और नंदप्रयाग में। तो देखिए कर्णप्रयाग में तो होता है अलकनंदा पिंडार का, देवप्रयाग में आपका भागीरथी और अलकनंदा का होता है, रुद्रप्रयाग में आपका अलकनंदा और मंदाकिनी, और नंदप्रयाग में आपकी विष्णु गंगा और मंदाकिनी का होता है। सॉरी यहाँ पे नंदाकिनी होने चाहिए थे, ठीक है। देखिए नंदप्रयाग में अलकनंदा और नंदाकिनी नदियों का होता है, न कि मंदाकिनी नदियों का, तो इसलिए यहाँ पे कूट सही नहीं मिलाया गया, बाकी सारी चीज़ें हमने सही बताई थी। पूछ रहा है मंदाकिनी नदी किस जल प्रवाह अथवा मुख्य नदी से संबंधित है। तो देखिए जो मंदाकिनी नदी का जो जल प्रवाह है वो मुख्य नदी क्या है, उसके लिए अलकनंदा ही तो उसके लिए मेजर नदी है, क्योंकि इसी के माध्यम से तो उसका प्रवाह चल रहा है। अगला प्रश्न है, पूर्वी धौली गंगा सहायक नदी है किसकी? काली नदी यानी कि शारदा नदी की सहायक नदियों में से मानी जाती है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित स्थानों में से निम्नलिखित स्थानों में से कहाँ पर भागीरथी और अलकनंदा नदियों की मिलाप होता है? तो देवप्रयाग में इन दोनों का मिलन होता है और वहीं से नया नाम निकल के आता है, वो होता है गंगा। निम्न में से किस स्थान पर अलकनंदा और भागीरथी का संगम होता है? तो अलकनंदा और भागीरथी का संगम ही देवप्रयाग में होता है, जहाँ उसे बाद में गंगा नदी का नाम दे दिया जाता है। किन निम्नलिखित नगरों में अलकनंदा और भागीरथी अलकनंदा और भागीरथी कहाँ मिलकर गंगा नदी बनाते हैं? तो कहाँ मिलकर गंगा नदी बनाते हैं? तो भाई देखिए देवप्रयाग में ही जो है कि मिलने के बाद उनका नाम क्या पड़ जाता है? गंगा नदी पड़ जाता है। उस नदी का नाम बताइए जो केदारनाथ से रुद्रप्रयाग के मध्य बहती है। तो केदारनाथ से रुद्रप्रयाग के मध्य बहने वाली नदियों का नाम हो जाएगा मंदाकिनी। कौन सी नदी का नाम हो जाएगा? मंदाकिनी। चलिए अगला देख लेते हैं हम यहाँ पे प्रश्न, क्वेश्चन नंबर सेकंड सिक्सटीन है, निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर बद्रीनाथ का प्रसिद्ध मंदिर है? तो बद्रीनाथ का जो मंदिर है वो किस पे है? अलकनंदा पे। और मंदाकिनी पे कौन सा है? केदारनाथ। हमने क्या पढ़ा अभी कि केदारनाथ जो है कि मंदाकिनी पे है और जबकि अलकनंदा पे बद्रीनाथ का मंदिर स्थित है। भारत की सबसे बड़ी वाह नदी, वाह मतलब अपवाह नदी जो है कि, तो गंगा का सबसे बड़ा जो है कि अपवाह नदी होती है। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं गंगा जो है कि फर्स्ट नंबर पर आती है पच्चीस सौ पैंसठ किलोमीटर, सेकंड नंबर पर आपकी गोदावरी आएगी चौदह सौ पैंसठ और थर्ड नंबर पे आपकी नर्मदा आएगी। ये ध्यान रखना है आपको। भारत की सबसे लंबी नदी तो गंगा, कितनी? 2525 किलोमीटर की इसकी क्षेत्र मतलब की जो लंबाई है। भागीरथी निकलती है, भागीरथी नदी निकलती है कहाँ से? गोमुख से निकलती है, क्योंकि भागीरथी को ही जो है कि गंगा नदी के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, गंगा नदी की एकमात्र सहायक नदी जिसका उद्गम मैदान को चिन्हित करता है। तो भाई हमने पढ़ा है कि गोमती नदी जो कि पीलीभीत के फुलहर झील से होती है, फुलहर झील जिला पीलीभीत उत्तर प्रदेश में इसका उद्गम होता है। अगला प्रश्न है, दिल्ली और आगरा के मध्य वर्ष के अधिकांश समय यमुना नदी मृत हो जाती है। यमुना असतत वाहिनी नदी है, यह गलत है। जितनी भी नदियां हिमालय से निकलती है वो असतत नहीं बल्कि सतत बहने वाली नदियां होती हैं और यमुना नदी मृत हो जाती है क्योंकि सामान्यतः यहाँ पे सूखा हो जाता है और बहुत सारे प्रदूषण की वजह से दिल्ली के क्षेत्र में अगर आप देखेंगे तो बहुत ही यमुना जो है कि सूखने की कगार पर आ जाती है, लेकिन पानी इसमें कभी ख़त्म नहीं होता। तो आर ऑप्शन इज़ गलत हो जाएगा और ए ऑप्शन इज़ करेक्ट हो जाएगा। तो इस हिसाब से अगर आप देखेंगे ए ऑप्शन सही हो गया, आर गलत हो गया, तो C is correct answer. Question number twenty two है मेरे दोस्तों, निम्नलिखित नदियों में से कौन एक यमुना की सहायक नदी नहीं है? तो देखिए चंबल भी है, बेतवा भी है, केन है, लेकिन रामगंगा डायरेक्ट गंगा नदी की जो है कि सहायक है, इसलिए डी ऑप्शन इज करेक्ट हो जाएगा। यमुना नदी का उद्गम स्थान है तो यमुना बंदरपूंछ यानी यमुनोत्री जो ग्लेशियर वहाँ के बंदरपूंछ से निकलती है यमुना नदी। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, यमुना नदी की निम्नलिखित सहायक नदियों पर विचार कीजिए और इन्हें पश्चिम से पूर्व की ओर बैठाइए। तो बेतवा, केन, सिंध और चंबल। तो अब आप देखेंगे यहाँ पे कि कौन सी जो है कि पश्चिम में क्रम में बैठती है। तो आप यहाँ से ऑप्शन में देखेंगे कूट में तो चार तीन एक दो कैसे हो जाएगा, आइए देखते हैं यहाँ पे कि सबसे पहले तो आती है आपकी चंबल, फिर सिंध, फिर बेतवा और फिर यहाँ पे केन। चंबल नदी मध्य प्रदेश के महू के निकट से निकलती है और यह नदी राजस्थान के सवाई माधोपुर और धौलपुर से होती हुई अंत में यमुना में मिल जाती है। तो ये इनका पश्चिम से पूर्व का क्रम है। अगला प्रश्न है, कौन सी नदी यमुना नदी से नहीं मिलती है? तो देखिए केन भी मिलती है, बेतवा भी, चंबल भी, लेकिन सोन नदी पटना में गंगा नदी से डायरेक्ट मिल जाती है, यमुना में उसको मिलने की जरूरत नहीं पड़ती है। अगला प्रश्न है, कौन सी नदी चंबल में नहीं मिलती है? काली सिंध, पार्वती, क्षिप्रा, बेतवा। आप देखेंगे कि चंबल, बेतवा और केन ये खुद यमुना की सहायक नदियां हैं, न कि चंबल की सहायक नदियां। तो सी ऑप्शन इज करेक्ट हो जाएगा क्योंकि बेतवा यमुना की सहायक नदियों में माना जाता है। बेतवा नदी निकलती है कहाँ से? विंध्यन पहाड़ियों से निकलती है, विंध्यन पहाड़ियों से निकलती है और ये ललितपुर में मुख्य रूप से पाई जाती है नदी। अगला प्रश्न है, बेतवा नदी निकलती है, फिर से वही प्रश्न है, यमुना नदी से जो है कि ये मिलती है, मिलती है यहाँ पे पूछा तो ये यमुना नदी से जाकर मिल जाती है। कहाँ पर? ये आपको कमेंट बॉक्स में बता देना है। इनमें गंगा की कौन सी सहायक नदी उत्तर वाहिनी है? उत्तर वाहिनी का मतलब जो उत्तर से आती, मतलब उत्तर की ओर बहती है।
तो जाहिर सी बात है दक्षिण से बहते हुए आएगी तो वो हो जाएगी आपकी सोन, क्योंकि ये अमरकंटक के पठार से निकल के ऊपर की ओर यानी उत्तर की ओर बहना शुरू करती है। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी गंगा नदी में बाएं से नहीं मिलती है? तो बाएं से नहीं मिलती तो वो सोन नदी है जो बाएं से नहीं मिलती है, क्योंकि ये दाहिने तट से होती है। जैसे मान लीजिए ये आपकी गंगा नदी मुख्य रूप से बह रही है तो इधर ऊपर तो पहाड़ हिमालय से आने वाली नदियाँ आती हैं और यहाँ से जो जाती हैं वो पठारी क्षेत्रों से मिलती है। तो सोन नदी ये आपकी इस तरीके से है, तो ये बाएँ से न मिलके बल्कि दाएँ से मिलती है। अगला प्रश्न है, कौन सी श्रेणी यमुना और सोन के मध्य जल विभाजक का काम करती है? जल द्विविभाजक का काम करती है, तो बी ऑप्शन इज करेक्ट हो गया, कैमूर नदी ये आएगा ऑप्शन आपका, कैमूर श्रेणी जो है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, किस नदी का जल ग्रहण सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला होता है? तो अगर आप इन चारों नदियों में देखेंगे तो आपकी सोन नदी इस करेक्ट आंसर है कि सोन नदी का जो है कि जल ग्रहण क्षेत्र सर्वाधिक होता है। सबसे अधिक किसका जल ग्रहण क्षेत्र होता है? तो इसी का होता है। आइए क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव थर्टी थ्री देखते हैं। मोरी बंद डेल्टा निम्नलिखित में से किस डेल्टा का एक उप विभाग है? तो ये बंगाल डेल्टा के अंतर्गत ही मोरी बंद डेल्टा आता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, निम्नलिखित में से गंगा नदी घाटी का भाग कौन सी उपनदी बन है? गंगा नदी घाटी का जो भाग है वो कौन सी उपनदी है? देखिए शंख, दक्षिणी कोयल, उत्तरी कोयल और जो है कि बराकर। तो आप देखेंगे उपयुक्त में से कई सारी हैं, क्योंकि आपकी कोयल नदी, बराकर नदी, शंख नदी, ये सभी जो है कि इसी की मानी जाती हैं। तो दोस्तों ये तो थी आज की क्लास। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में आपको नेक्स्ट अपवाह तंत्र जो आपका ब्रह्मपुत्रा का होगा या सिंधु का, तो जो भी होगा हम उसको डिस्कस करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.